अब एक फोन गुमाओ घर पर सामान पाओ अब बाजार जाकर ही रासन खरीदने की क्या है जरूरत जब ओईमार्ट है आपके लिए तैयार ओईमार्ट के मुवाईल एप या वेप साइट से कड़े बाजार मुल्ली पर खुल कर खरीददारी पाए होंग डिलेवरी ओईमार्ट के मुवाईल एप के सिधे वाट्सप से कड़े संपर्क सामान का लिष्ट या फोटो खीच कर भेजे करायें बुकिंग संपर्क कड़े 83403717877325052437 GS News पर चल रहे प्रशन उत्तरी प्रतियोकता में आज का सवाल पेटा इंडिया ने किस अभिनेता को साल 2020 का होस्टेज वेजिटेरियन सेलेब्रिटी ट्रॉफी से समानित किया है ए सो नुसूद भी साहित कपूर सी सलमान खान या डी अमिता बच्चन वीडियो को रोक कर अपना जवाब को में जड़ दे बीपूर शियम नितिशकुमान ने गौरीडी में मिले पूरा तात्विक शामगरीव अस्थल का किया निरक्षन कहा गौरीडी पौराणी के वोम एतिहासिक अस्थल है अस्थल का होगा पूरा अध्यन वीपूर के जएरामपूर पंचयद के गौरीडी में कोसी नदी के कटाओं से निकले पूरा तात्विक सामगरी आइवाँ। लेकिन यहां जो पुरातत्तों सामगरी मिले हैं वे काफी महतफुर्ण हैं और उन्होंने कहा कि मैं तो धनिवार देता हूँ यहां के विधायक इंजिनियर सैलंदर जी को जिन्होंने मुझे इसकी जानकारी दी यहां आने के बाद पता चला कि यहां के लोगों को पहले भी पुरातात्यों के अवसेस मिले हैं यहां के युवाओं ने उन अवसेसों को इकटा करके रखा है पुरात्यों सामक्रियों के तस्मीर मिलने के बाद मैंने यहां आकर सब कुस देखा यह एक एतिहासिक जगह है आज तक जितने जगहों को मैंने देखा है उस तजुर्वे से यह कह सकता हूं कि यह एक एतिहासिक जगह है यह कहना है कि यह पचीस सौ साल पुराना है यह उससे ज्यादा का भी हो सकता है पर पर यह पर अपका पर उसी नदी के पाड़ में जो कुछ बी यहां पर हो गया पुछे पुछ पताया मुश्मुत तकाल हमने एक्सपर्ट की टीम उका है कि आजाने के देखिए कि यहां के लोगों से बादशीत करने के बाद लोगों ने यहां के बारे में एक छोटी रिपोर्ट की दीक हुआ कई यह बहुत ही आइधिहासिक जगह इसका पूरा होने का प्रमान दीख रहा है जो कुछ भी काउंट ने तो इन लोगों ने जो सूचना दी तो उसके बाद ही हमने यह तय कि आखिए अब आप सोच सकते हैं कि बिहार के किसी इलाके में यहां के बारे में कभी किसी ने कुछ पताया नहीं लेकिन पहली बार हम तो विधायक जी को धन्यवाद देते हैं कुछ होने इसको सूचना त और यहां आने के बाद पता चल रहा है कि यहां की अनियक लोगों को पहले और बालों का क्या नाम है जो बता हैं अबिनास तो इन्हों ने भी कई चीजों को इकठा करके रखा तो इसका तो तस्वीर हमको मिल गया था और यहां करके सब कुछ हमने देखा है और आप देख हैं कि इसका चक्कर लगा करके जो कुस मिया हमको लगा है मुझे लगता है कि यह बहुत poor tay पूरा ऱै और यह कहना कि सिर्फ दो घाई हजार साल पुराना होगा हो सकता हुस से बी ज्यादा पुराना है कि तो यह पौरानिक जगह है इसके बारे में सब को जानकारी होनी चाहिए आप किसी तरह से यहां मिल गया और अभी जानकारी हो गई तो विस्सक्री लोग तो आ गए हैं देख रहे हैं और जो हमारे एरिगेसन दिपार्टमेंट के हैं, माननिय मंत्री जी भी आ गया है, माननिय प्रधानसची भी आ गया है, उनके इंजीनियर्स लोग ही आ गया है, तो एक तो सबसे पहला जो यहाँ पर करेगी, जो पूसी नदी का यह जो थार है, इसको थोड़ा डाइवर्ड किया जाएगा उसके लिए प्रयास करेंगे सबसे बढ़ा ताकि ये गुरा का पूरा इलाका प्रोटेक्टेट हो जाए और सिर्फ यही नहीं इसके अलावे चार-पांच गाउं छे गाउं और प्रभावित होते हैं तो सब प्रोटेक्टेट होगा एक तो यह और दूसरी बात है कि इन जग मिलेगा तो उससे पूरा का पूरा पता चल जाएगा कि इसका एरिया कितना बड़ा मुसको तो लग रहा है कि इसका एरिया बहुत बड़ा और अगर इसके बारे में कन्फरमेशन हो गया तब तो फिर हम पूरे इलाके को विक्सित करेंगे इस रूप में एतिहासिक जगह क रुपे विक्सित करेंगे और जो लोग भी है उन लोगों की सहमती से जरुरत पड़ेगा तो उनके जमीन को एक वायर करेंगे हम लोग वेक अलग बात है आगे की बात है पहले तो जो कुछ भी है उसमें देख करके पूरे तोर पर जब यह नतीजा निकल जाएगा और उसका हम जो देख रहे हैं टीला इसका हाइट तो यहां से उधर का और इस साइड में हम जो देख रहे हैं तो इसका एक अच्छा खासा इलाका निकलेगा और मुझको तो लग रहा है यूं तो मैं विशेसक की नहीं है लेकिन सब जगव मैं देखता रहा हूं मेरे दिल में यह ब बना हो या कोई भी चीज रहा हो यह पता चलेगा तो अब तो इसके बारे में पूरी जानकारी लेगा एक एक करवेक तो इस इलाके को सुरक्षित करने के लिए उपाई जो कहा हम ने कोसी नदी से और दूसरी तरफ इसमें जगह जगह देख करके लोग इसका आकलन करेंग और देखेंगे और तब जाकर के एक नतीजा पूरे इलाके का पता चलेगा और जब ऐसा कुछ हो गया तो इसकी आगे जो उब्यूक्त का रवाई है वो की जाएगा ताकि यह एक बिल्कुल अइतिहासिक और परनिक जगह है और यह चीज पता चलेगा तो आप सोच जो कुछ भी दीख रहा है तो एक एक चीज का आकलन और अध्यन होगा और अध्यन करके जो कुछ भी सामने आएगा तो उस पूरे एरिया को अगर जबुरत पड़ा तो कवर करेंगे और उसके बाद एक इतिहासिक स्थल के रूप में इसके बारे में पूरी जानकारी ना स सर हम लोग जो है यहां दो साल से खुदाई में सब लरका लोग जितना हमारा साथ ही था सब को बोले कटाब हो रहा है बहुत समौन है यहां पर चलो ढूंडेंगे तो सारा मित्र हमारा जो है बोला चलियो यहां आए तो जेखे बहुत समौन था धीरे-धीरे खोजते गए और रोज समवन हम लोगों को मिलता गया सर, इसलिए हम लोगों भी डेली खोजने आते थे, समवन खोज खोज के ले जाते थे, जिसमें सारे मित्र और सारे ग्रोमीन लर्कों और बुजूर्गों का भी सहयोग था, जिसके बाद ये कौम हुआ, आज सीम सहबाएं जिसमें की परभात्खबर के पत्रकार क्रिश्णा भाईया ने सबसे वरा योगदाउन दिया जो आज बात सीम साहब तक पहुँचा है। इसके लिए हम क्रिश्णा भाईया को भी धनिवाद देते हैं कि उन्होंने हम लोगों के आवाज को सीम साहब तक पहुंचोने का कौम किया है। इस पी सहब और जी शाहब को सीम साहब निर्देश दे दिये हैं कि अब जो है वहीर में तुम को परिशाण करता है बदमस्थ उसको जो है यहां से आप लोग को देखना है जल्दी से ब्यवस्था दुरुस्त किया जाएं सहाब उन लोगों को निर्देश दिए अभी भी पर किसान करने किया较 रूपीया रास गयउका पावणी को लेता है। इसका जिसuse करने देता है। अब सभ बहियार भी उध्धार हो जाएगा और पर्शासन भी पूरी तैयारी के साथ बदमोसों का मुकाबला करेंगे अब आप लोगों का क्या रनीती हम लोगों का तो यही सीम साहब से मौंग है सर कि गुवारीडी के बगल में एक पूल बन रहा है मिसिंग लिंक वाला जिसका उद्गाटन हो चुका है तो हम लोगों का मौंग है कि जब यहाँ पर इत साहब को दिये हैं अभी जो है ग्रामी नस्तर से अभी सर्च अभ्यान आपका जारी रहेगा हां सर्च अभ्यान तो हम सर जारी रखेंगे का है कि कल भी देखे दो तीन इटा खोल लिया जिसको आज सीम साहब देखने गए थे तो यहाँ पर रहेंगे तब ही सब समान सुरक अच्छिद रहेगा सर इसलिए हम लोग को तो आनों ही है यहाँ पर और आते ही रहेंगे धन्यबाद नवगच्या का एक मात्र ऐसा स्थान जहां साधी विवाह मनाने का है संपूर्ण समधान होटल फुड पलाजा के सोना ओपन मेरिस गाडन नवगच्या का सबसे सस्ता और सबसे उत्तम व्यवस्ता के साथ जहां उपलब्द है एसी ननेसी कमरे मंडप बूफे काउंटर हाईटी डीजे फ्लोर रोटेशन लाइट के साथ सभी आधोनिक विवस्ता आपके लिए आईए आपका इंतजार है होटल फुड पलाजा के सोना मेरिस गाडन जीरो माइल नवगच्या भागनपूर संपर्क सुत्र 96619048177992499821 नवगच्या जलू दाश्टोला में किसान की हत्या कर सब को किया गायव परिजनों ने थाना पहुँचकर पुलीस को दी जानकारी घटनास्तल से कथित रूप से मिरतक का चपल और गमच्या बरामर जलू दाश्टोला के 36 वर्षिया किसान बवलू मंडल की हत्या कर सब को गायव करने कारोप लगाया है परिजनों ने कहा कि सुबा 7 बजे उन लोगों को सूचना मिली की बवलू की हत्या कर उसके सब को रदी में बहा दिया गया है जब लोग घटनास्तल पर पहुंचे तो वहाँ खून के निसान थे और बबलू मंडल का गमच्या और चपल घटनास्तल पर ही लवारी सबस्ता में पड़ा हुआ था परेजनों का काना है कि उन लोगों को पुर्ण विश्वास है कि आरोपियों ने बबलू की हत्या कर सब को गायब कर दिया है वहीं दूसरी तरफ रंगरा थाने में प्रात्मी की दर्ज करने की प्रकिरिया भी सुरू कर दी गई है का जो डिस्ट्रॉइड है वह हमको नहीं लगता है कि हजार साल से कम हजार साल के आसपास नौस साल हजार साल साल जगह जगह वह हुआ है अब उसके पहले का है तो हमने तो सुरू में ही कह दिया जो कुछ भी हम लोग देख रहे हैं भाई यह तो पचीस सौ साल से भी ज्या अनकारी प्राप्त करना है अब यह हमनों कर लक्ष है वह तो एक अलग चीज़ है वहाँ भी एक्सपर्ट को भेज दिया गया है सब्सक्राइब करेंगा जिसलिए तो आपके सब बैठे हुए हैं मानिय मंत्री जी बीजे कुमार चोद्री जी भी है प्रधान सचीद भी है तो इरिगेसन विवाक के तो यह सब लोग अभी बातचीत हो गई अब इसके बाद उनके इंजीनियर्स भी हैं इसके लिए है और यह भी नक्सा को देख करके हम लोगों को जो सुझाव देनाता वो दे चुक है तो इसको जब तक जो सुरू में हमने कहा कि इसको जब तक अभी प्रोटेक्ट नहीं करेंगे तो पूरी चीज की जानकारी नहीं है वैसे जब-जब यसे होता रहेगा फ्लड आता रहे होता है और बाद में कुछ पता नहीं चाहते हैं तो हम तो चाहते हैं इसकी पूरी अथिहासिक जगह के बारे में जानकारी हो लोगों को उसके लिए अभी से ही काम सो करें दोलवजा में सीविर लगाकर 77 लोगों के अंखों की की गई जाज रभीवार को पंचायद भवन परिसर डोलवजा में आई इंस्टिट भागलपूर के द्वारा सीविर लगाकर करीब 77 महला पुरूस के आंकों की जाज की गई सीविर का उदगाटन मुखिया राजकुमार उर्पमूना मंडल ने किया सुन्दरम अहुना मतन, बिहार का सुप्रसीद एवं पूर्वी चमपारं का नॉनवेस टेश्ट अब आपके सहर नवगच्या की सुंदरम अहुना मटन में हांडी मटन एवं चिकन के विभिन एवं बहतरिन स्वात के लिए सुंदरम का तीसरा ब्रांच आत के लिए तयार है सुंदरम अहुना मटन नवगच्छिया, स्टेशन चॉक, राजेंदर कॉलोनिमोर नवगच्छिया, नववर्स 2021 पर अहुना मटन एवंच चिकन की खड़ी दारी पर भारी छूट पाने के लिए जरूर पथाड़े, संपर के सुत्र 8603493747, खाने में चाहिए टेस्ट तो सुन्दरम है बेश नवगच्छिया, कोसी कच्छार में उम्रा जनसैलाब, पहली बार कोसी टट पर जोड़े एक साथ हजारो लोग, पुराव शेशों का अबलोकन करने गौारी दी बहियार आए बिहार के मुख्यमंतरी निटिश कुमार के आगमन पर जनसैलाब उमन पड़ा, जैरामपूर के गरामीनों ने कहा कि दियारा में इतनी भीड आज से पहले कभी नहीं देखी गई थी, मुख्यमंतरी को देखने के लिए इतना भीड आई की प्रसासन, बान से गवारी दी तक जाने के लिए बनाए गए रास्ते पर भी रहरा कर जाम लग रहा था, ऐसी इस्तिती में लोग हरी भरी फसलों से लहलाहते खेतों से होकर अपना रास्ता बना रहे थे, बीस यदि किसानों की फसल चती हो गई है, किसानों ने जिला प्रसासन से मुख्यकी मांग की है तब तो फिर हम पूरे इलाके को विक्सित करेंगे, इस रूप में एतिहासिक जगह के रूपे विक्सित करेंगे और जो लोग भी है उन लोग की सहमती से जरुरत पड़ेगा तो उनके जमीन को एक वायर करेंगे हम लोग वेक अलग बात है, आगे की बात है, पहले तो जो जरूर मिलेगा, दूसरी जगों पर भी थोड़ा थोड़ा दूर दूर में भी नस्दीक में भी निकालेंगे तो कुछ चीजी जरूर निकलेगे, क्योंकि हम जो देख रहे हैं टीला, इसका हाइट है, तो यहां से उधर का और इस साइट में भी हम जो देख रहे हैं, तो एक अच्छा खासा इलाका निकलेगा और मुझको तो लग रहा यूँ तो मैं विशेसक की नहीं हूँ लेकिन सब जगों मैं देखता रहा हूँ मेरे दिल में ये बात है ये पौरानिक जगह है इसका देखेंगे तो इसके बारे में बहुत बड़ी जानकारी प्राप्त है ये जरूर कोई बड़ी जगह रही है इसमें लोग रहे हैं कोई न कोई चाहे वो सहर बना हो या कोई भी चीज रहा हो ये पता चलेगा तो अब तो इसके बारे में पूरी जानकारी लेगा एक एक करवेक तो इस इलाके को सुरक्षित करने के लिए उपाई जो कहा हमने कोसी नदी से और दूसरी तरफ इसमें जगह जगह देख करके लोग इसका आकलन करेंगे और देखेंगे और तब जाकर के एक नतीजा पूरे इलाके का पता चलेगा और जब ऐसा कुछ हो गया तो इसकी आगे जो उप्यूक्त कारवाई है वो की जाएगा ताकि यह एक बिल्कुल अइतिहासिक और परणिक जगह है और यह चीज पता चलेगा तो आप सोच लिए इस इलाके के बारे अभी हम लोग बाका में गए तोहां पर क्या निकला आप सब लोगो मालूम है फिर यहां पर जो आ रहे हैं यहां पर तो और पड़ी चीज निकल कर रही है जो कुछ भी दीख रहा है तो एक एक चीज का आकलन और अध्यन होगा और अध्यन करके जो कुछ मुख्यमंत्री नितिश कुमार ही है अविनास के प्रेरना सुरूत गरामीन अस्तर से गवारी दी टिले पर सर्च अभियान चला कर पुराल सेसों को इकटा करने वाले अविनास कुमार के प्रेरना सुरूत मुख्यमंत्री नितिश कुमार है अभिनास काते हैं कि एक समय जम्मू के मंत्री धिकास यात्रा पर बराबर जा रहे थे तो उस समय यात्रा के क्रम में एक जगा पर उन्होंने एक टीले की खुदाई का निर्देश दिया तो वहां कई पुराने चीज़े निकली और वह इलाकाल लोगों के नजर में आ गया थ अभिनास ने जेपी कॉलेज नाराइनपुर में इंटर तक की पढ़ाई की है इसके बाद अभिनास से नाभरती और अनप्रतियोगता परिक्षा की तैयारी करते रहे जब बात नहीं बनी तो एक मूर्गी फार्म खोल लिया अभिनास बताते हैं कि मूर्गी फार्म से डाल अभिनास ने पुराव सेसों को इकठा करना सुरू किया तो लोग मजाग उडाते थे कहते थे इसको भी अब कोई काम नहीं बचा है और जितकी खपड़ा चुनने लगा है अभिनास कहते हैं कि उसने जहां तक इतिहास की प्रारंबिक जानकारी ली थी तो वो जानते थे कि जो सामान टीले से मिल रहे हैं वे कोई सधारन सामान नहीं है अभिनास ने पुराव सेसों को इकठा करने का जुनून है और इसी जुनून ने सुबे के मुख्यमंत्री को गवारीडी खीच लाया और अभिनास को भी चर्चित बना रिया मुंत्री का आगमान ने इस पर कुछ अपकार परती कि लिए देखिए यह हमारे बिहपूर के लिए बिहार के लिए आज गौरव का दिन है जो फाच हजार साल पुराना पूरा तात्विक अफ्शेश मिला और यह हमारे जैरामपूर के जुबक हविनास जी उन्होंने ही औ और प्रभाद खबर के कृष्णा जी काफी दिनों से इस पर लगे हुए थे लेकिन कुछ दिन पहले तक हम विधायक नहीं थे जो पुर्व के विधायक थे या शांसर थे बुलो मिनल बरसा इस पर ध्यान नहीं दिया उन्होंने विधायक बंते ही सपत ग्रहन लिया और पुरी जानकारी लिए उसके बाद उन्होंने ही वहां के करजाले से कहा कि इंजिनियर सेलेंड जी को वहां सेक्रेटरी है इसी विभाग को देखते हैं अनपरम जी इस अफसर है उनसे संबाद हुआ और 15 तारिक को यहां पुरी टीम आ गई इसका सर्वेक्षन करने के तो उनका भी यह कहना है कि यह चंपा से जुड़ा हुआ है करण की भूमी अंग की धरती पर इतना पुराना अवसेस हम लोग आज तक नहीं देखे थे इसलिए इसकी जाच होगी खासकर यहां के विभागा विभागा अध्याच्य जो है अवद विहारी जी दिनेश जी य मुखमंत्री जी आज आ रहे हैं और एक सब्ता के अंदर उन्होंने हमें समय दिया इसके लिए हम बहुत ही गर्मानवीत महसुस कर रहे हैं और मुझे पूरी विश्वास है पूरा उमीद है कि आने वाला समय हमारे लिए काफी महत्वण होगा और यहां एक प्रेटक गौरब की बात है यह पूरा तात्रिक अफसेश केवल भीपूर के लिए तो होगा नहीं हमारा स्वभाग है कि मेरे विधान सभा में मिला है अब यहां पर एक विशय आ रहा है कि कोशी का कटाओ जो हो रहा है इसके वजह से यहां जो यह 25 एकड का भूमी था वो कटकर जल संसाधन विवाग से कि पहले जो बैनाडी का धार था उसी धार में इसको जोड़ दिया जा और इधर बंद हो जाएगा तो मेरा यह तिल्हा बच जाएगा और यह पुरा तात्रिक अफसेश का जो खुदाई होगा और बहुत ही महत्तव पुद्शी बिलेगा से अज ज़最क्शा करें ऑफ़ के जब यहां के विशेशक्या वह नहीं बताई जो ऐसे पर्याटय का स्थाल बन सकता है तुद्वी जब 2 सिर्थय नगचिया में कानः सुईट्स य burst रेस्टोरेंट हमारे यहां स्वादेश्ट मिठाई जैसे काजो पान, काजो फ्रोट, काजो कतली, मोती पाक के अलावे एक से बढ़कर एक लजेज मिठाईयां उपलब्ध है सुगर फ्री मिठाई के लिए संपर्क जरूर करें साथ ही पनीर डोसा, पनीर पीजा के लिए जरूर पधाणे, काना स्विट्स प्रोफेसर कॉलोनी नवगच्या, संपर्क करें 90601276429308708313 नवगच्या के नोनिया पत्टी में मार पीट खायल नोनिया पत्टी निवासी डोमन महत्तो, खंतर महत्तो को मार पीट कर घायल कर दिया है, दोनों घायल को इलाज के लिए अनमंडली अस्पताल नोगच्या पहुँचाया गया, बताया गया है, कि घर इलू विबाद को लेकर मार पीट हुई थी, इस समन्द में घायल ने नोगच्या थाने में प्राथमिखी के लिए आविदन दिया है धुलवजा सराप के नसे में गिरपतार, कदवाओ पीट पुलिस ने सराप के नसे में आरोपीट को गिरपतार किया है, आरोपीट कदवाओ पीचित के, कदवाओ पुनामा परताप नगर निवासी लड़ दूराय है, पुलिस ने आरोपीट को नोगच्या उनमंडली अस् पुलिस ने आरोपीत को नया एक रासत में जेल भेज दिया है। पुलिस ने आरों को सरकारी अस्तर पर प्लास्टिक सीट और कंबल मुहया कराए गया है। 2021 पर अहुनमटन एवन चिकन की खरेदारी पर भारी छूट पाने के लिए जरूर पधाड़े। संपर के सुत्र 8603493747 खानी में चाहिए टेस्ट तो सुन्दरम है बेश। नवगच्या का एक मात्र ऐसा स्थान जहां साधी विवाह मनाने का है संपूर्ण समधान। होटल फुड प्लाजा के सोना ओपेन मेरिस गाडन नवगच्या का सबसे सस्ता और सबसे उत्तम व्यवस्ता के साथ जहां उपलब्द है एसी ननेसी कमरे, मंडप, बूफे काउंटर, हाईटी, डीजे फ्लोर, रोटेशन लाइट के साथ सभी आधोनिक व्यवस्ता आपके आईए आपका इंतजार है, होटल फुड प्लाजा के सोना मेरिस गाडन, जिरो माइल नवगच्या भागनपूर, संपर्ख सुत्र 9661904817, 7992-499821 अब एक फोन घुमाओ, घर पर सामान पाओ, अब बाजार जाकर ही रासन खरीदने की क्या है जरूरत, जब ओईमार्ट है आपके लिए तयार, ओईमार्ट के मुवाईल एप या बेप साइट से कड़े, बाजार मुली पर खुल कर खरीददारी पाए, होंग डिलेवरी, ओ अब आपके सहर नोगच्या में, कानहा स्विट्स एवं रेस्टोरेंट, हमारे यहां स्वादेश्ट मिठाई, जैसे काजु पान, काजु फ्रोट, काजु कतली, मोती पाक के अलावे एक से बढ़कर एक लजेज मिठाईयां उपलब्ध है, सुगर फिरी मिठाई के लिए स जरूर पधाणे, कानहा स्विट्स प्रोफेसर कॉलोनी नोगच्या, संपड़क करे 9060127642, 9308708313